अजमेर की विश्व प्रसित ख्वाजगरी नमास के दर्गा को खोलने के लिए आज मुख्यमंत्री के निर्देश पर समीती के बैठक का आयोजन किया गया जिला कलेक्टर विश्मोहन शर्मा की अधिक्षता में आयोजित इस बैठक में दर्गा दीवान के प्रतिनीदी के रूप में उनके बेटे और अजुमन सदस्यव दर्गा कमेटी सदर सहित अन्यप अधादिकारी मौजूद रहे जिसमें विचार विमश करते वे विबिन मुद्दो पर चर्चा की गई दर्गा कमेटी अमीन पठान ने बताया कि मुख्यमंत्री के निर्देश पर कमेटी का गठन कर बैठक का आयोजन किया गया है जिसमें आज गरीव नमाज के दर्बार को खोलने के बाद किस तरह से व्यवस्थाएं करनी है इस पर विचार किया गया विश्व प्रसित दर्गा ने देश विदेश से बड़ी संक्या में लोग पौसते हैं ऐसे में सोशल डिस्टेंसिंग की पालना के साथी होटल वा गेस्ट हाउस में रुकते समय तमाम सुरक्षा पहलों को द्यान में रखा जाए यात्रियों को महमारी की जानकरी देते वे उन्हें तमाम सुरक्षा इंतिजामों की जानकरी दी जाएगी जिससे कि वधार्मिक आस्थाओं को ध्यान में रखते वे अपनी सुरक्षा का भी ध्यान रखे और इस महामारी को खत्म कर फिर से तमाम व्यवस्ताइं शुरू हो सके जी आज जो मुख्यमंत्री जी ने जो वीसी की थी उसके बाद यह ते हुआ था कि अभी लोकडाउन नहीं हटाया जाए धार्मिक इस्तानों को अभी बंद रखा जाए तो उसी को लेके आज जो सरकार का एक जो है एक सरकुलर आया था तो उस पे आज करेक्टर मोजे की अज्यक्षता में मिटिंग होई उसमें यह आज कहा गया है कि हम लोग जो दरगा कमिटी से जो जुड़े हुए लोग हैं दरगा से जुड़े हुए हैं अंजुमन जो है और हुदाम अजरात है और दरगा सोशल डिस्टेंसिंग का खयाल रखा जाए मास्क लगाया जाए तो उसके लिए प्लान और एक पूरी एक रूपरेखा तयार करी जाए तो फिर दुबारा एक मिटिंग होगी जिसके अंदर हम लोग सब बेटके जो दरगा से जुड़े हुए जो लोग है अंजुमने खु अलेक्टर मोदे के को यहां पर देंगे यहां पर फिर डिसकेशन होगा और उसके बाद यह सरकार को वेज़ेगे और मैं उम्मीद करता हूं कि इस महिने के लाश्ट वीक तक दरगा खुल जाएगी और उसी को लेके डिसकेशन हुआ आज किस तरीके से जाएरी नाय तो उन सब चीजों के लिए जायरी उनको यहां से इतला भी की जाएगी कि एक गाड़ी में आप पांट लोग नहीं बेटके आए आप तीन लोग आए चार लोग आए कमरे के अंदर कम लोग रहें अंदर भी सोशल डिस्टेंसिंग का खायाल रखें धका नहीं दें तो उन सब बा सब लोग मिलके एक बार बेटके कर लेंगे और पर्शाशन को यह बात रख देंगे और दर्गा खुलेगी तो पूरी खुलेगी लेकिन हम लोगों की समझाइश करेंगे सोशल डिस्टेंसिंग का खयाल लगेंगे ताके यहां से कुई ऐसी बात नहीं हो के लोगों को क्यो हम लोगों की समझाइश करें और सब लोग यहां पर आएं खुआज साब कर सब को फेज मिले और हमारे मुल्क से यह जो कोरोना यह खत्म हो जाए